भारत सरकार द्वारा जो बनाये गए नए कानून के तहत ड्राइवर्स के उपर जो ड्राइविंग जो नेगलेजेंस ड्राइविंग रश ड्राइविंग के उपर बनाये गया कानून था उसमें कठोर जरूर दंड था प्रावधान था पनिश्मेंट भी ज्यादा था फाइ हो कम से कम हो और ये दिखे कि कम हुआ है तो इसके लिए शायद ऐसा था पनिश्मेट लेकिन अब भारत सरकार ने उस पर पुनर्विचार करने के हिसाब से सोचा है कि नए कानून आएंगे नई बात आएगी तो उसमें देखा जायेगा लेकिन हा डॉइबरो सकी आर्थिक स्थिति है या जो प्रॉफेशनल ड्राइवर हैं या स्करते हैं जो ऑने और कैules की बादो या भाउग जाने वाली बात तो कि नियुद्ट पार शरकार कि संकल्पना यही थी कि देश यो हमारा रोड अक्जिएन्ट की संख्या कम हो लोह सुरक्षित रहें जो आज ड्राइविंग कर रहा है कल उसका कल वह हम वह पर चल रहा होगा और अब उसका परीवार का भी तो शुप कर रहे हैं उसमें ड्राइवर्स भी अच्छूते नहीं रहेंगे कि उनके साथ को या न्याय हो और इंजडस्टिस हो वह हमारे देश की हैं हमारे देश सभी जो ड्राइवर हैं कोई ड्राइवर कि बात नहीं है तो उससे प्रभावद होते हैं लेकिन सभी उसी समाज का हिस्सा भी है उसी समाज का अंग भी है और उसी समाज के दारे में रहते हैं और उसी आधार पर सब चलते हैं जिस आधार पर ये ऐसा कुछ हो रहा है और इसमें परिवर्तन आएगा तो और सुधार आएगा लोग अपने बातें दें सुझाओ दें क उस पर रुकावट हो रोड एक्सिवेंट कम लोग Украї की जान माल का नुक्सान कम हो क्योंकि जब एक व्यक्ति की किसी की मौत होती ऐक्सिवेंट होता है तो कई रिस्तों को प्रहवित करता है कई रिस्ते उससे चोटों पर मरहम लगे उन सब को राहते इसलिए मोटर एक्सिडेंट क्लेम ट्रिबुनल की बात हो इंसुरेंस की बात हो रोड के कानून की बात हो अच्छी रोडें अच्छे यातायाद अच्छे सम्मिलें उनके लिए होना चाहिए